तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही तेज़ी से फैलने वाले और एक बहुत ही खतरनाक बीमारी के बारे में, जिसे हम लोग डेंगू के नाम से जानते हैं। अगर समय रहते हुए dengue ke lakshan को पहचान के इसका इलाज न कराया जाए तो इंसान की मृत्यु भी हो सकती है और होती भी है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डेंगू बीमारी किस मच्छर के काटने से होती है तथा साथ ही साथ हम बात करेंगे कि dengue Ke Pramukh Lakshan कौन-कौन से हैं और साथ ही साथ हम जानेंगे कि डेंगू के लिए सबसे बेहतरीन और सबसे सस्ता कौन सा टेस्ट कराना चाहिए। तो फ्रेंड, आप सभी के जानकारी के लिए बता दूं कि एक वायरस का समूह होता है जिसे फ्लेवी वायरस कहते हैं और अगर फ्लेवी वायरस के द्वारा संक्रमित होकर मादा एडिज एजिप्टी मच्छर किसी भी इंसान को बार बार काट लेता है तो उस इंसान को डेंगू जरूर हो जाएगा। मतलब कि जिस इंसान को एडिज एजिप्टी मच्छर बार बार काट ले तो उस इंसान को डेंगू होने की चांसेस बढ़ जाती हैं। और ये मच्छर अक्सर दिन में बहुत ज़्यादा काटते हैं, रात में बहुत कम काटते हैं। तो आपके जानकारी के लिए बता दूँ, बरसात के दिनों में डेंगू बहुत ज़्यादा फैलती है क्योंकि बरसात के दिनों में गंदगी बहुत ज़्यादा होती है और गंदगी की वजह से मच्छरों की जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि dengue Ke Pramukh Lakshan कौन-कौन से हैं। तो अगर आप सभी को इनमें से कोई सा भी लक्षण देखने को मिले तो आप सभी उस इंसान को सतर्क और सावधान जरूर कर दीजिएगा। तो डेंगू का पहला लक्षण ये है कि जो भी इंसान डेंगू से संक्रमित है तो उसे बहुत ही तीव्र गति से बुखार आएगी, जैसे कि उसका बुखार 101 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेके 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हो सकता है। तो डेंगू बुखार का पहला लक्षण ये हो गया कि जो इंसान डेंगू से संक्रमित है तो उसे 101 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेके 104 और 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बुखार आ सकता है। और डेंगू बुखार का दूसरा लक्षण ये है कि जिस इंसान को डेंगू हुआ रहेगा उसे बुखार आने से पहले बहुत ज़ोरों से ठंड लगेगी और उसके शरीर में कंपकपी होने लगेगी और वो सोचेगा ज़्यादा से ज़्यादा कपड़ा पहन लें और ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े को ओढ़ लें। तो अक्सर आप सभी देखिएगा जिस इंसान को डेंगू हुआ रहेगा उसे बहुत ज़्यादा ठंड लगेगा और वो सोचेगा ज़्यादा से ज़्यादा कंबल ओढ़ के वो सोए। तो फ्रेंड, अब चलिए बात कर लेते हैं डेंगू बुखार का तीसरा लक्षण क्या है। तो फ्रेंड, आप सभी देखिएगा जिस इंसान को डेंगू बुखार हुआ रहेगा वो बोलेगा कि मुझे बुखार के साथ साथ सिर के अगले हिस्से में बहुत ज़ोरों से दर्द हो रहा है। अगर वो इंसान बुखार का दवा खाता है तो उसका बुखार तो उतर जाएगा, लेकिन उसका सर दर्द हर रोज़ थोड़ा थोड़ा बढ़ते जाएगा। जब तक डेंगू का पूरा इलाज ना हो जाए तब तक उसका सर दर्द हमेशा बना रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं कि डेंगू का चौथा लक्षण क्या है। तो अगर जो भी इंसान डेंगू रोग से संक्रमित है उसके पूरे शरीर में दर्द रहेगा और इसके साथ साथ उसके शरीर के हर एक जोड़ों में बहुत तेज दर्द होगा, असहनीय दर्द। तो फ्रेंड, डेंगू के मरीज को डेंगू से ग्रसित होने के कारण उसके शरीर में असहनीय दर्द होगा और इसी के वजह से उसे न तो नींद आएगा और न ही उसे कहीं घूमने का मन करेगा। यही रीज़न है, यानी कि यही कारण है जिसके वजह से डेंगू को हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है।
डेंगू रोग का पांचवा लक्षण ये है कि जो भी इंसान डेंगू रोग से ग्रसित रहेगा उसके आंखों में बहुत ज़ोरों से दर्द रहेगा और इसके साथ साथ उसके आंखों में हमेशा लालिमा बनी रहेगी। तो डेंगू रोग का अगला लक्षण यह है कि जो भी इंसान डेंगू रोग से ग्रसित रहेगा, जिसे मादा एडिज एजिप्टी मच्छर काटे रहेगा, तो उसके काटे हुए स्थान से लेके उसके शरीर के पूरे भाग में लाल लाल चकत्ते या धब्बे के जैसे उसके पूरे बदन या पूरे शरीर में आप सभी को लक्षण दिखने को मिलेगा। डेंगू का अगला लक्षण यह है कि जो भी इंसान डेंगू रोग से ग्रसित रहेगा उसे बिल्कुल ही भूख नहीं लगेगा, न ही उसे कुछ खाने का मन करेगा, न ही उसे कुछ पीने का मन करेगा और उसका जी बहुत ज़्यादा मतलाएगा। उसको लगेगा कि मुझे अब उल्टी हो जाएगा, अब उल्टी हो जाएगा, ऐसे उसे हमेशा बना रहेगा। तो फ्रेंड, ये नॉर्मल डेंगू स्टेज के लक्षण है। अगर किसी इंसान को थर्ड स्टेज में डेंगू हुआ रहेगा तो उसके नाक से भी ब्लड आ सकता है, उसके मुंह से भी ब्लड आ सकता है, उसके स्टूल यानी कि पैखाने के रास्ते से भी ब्लड आ सकता है। इसके साथ साथ ही ये भी पाया जाता है कि मरीज के शरीर में प्लेटलेट्स काउंट बहुत कम हो गई है, यानी कि उसके शरीर में प्लेटलेट्स की संख्या बहुत कम हो चुकी है। तो अब बात कर लेते हैं कि डेंगू के लिए सबसे बेहतरीन और सबसे सस्ता टेस्ट कौन सा है। तो आपके जानकारी के लिए बता दूं, डेंगू का कोई भी टेस्ट आठ सौ रुपये से कम का नहीं होता है। अगर N S one antigen test कराते हैं तो आठ सौ से बारह सौ के बीच में होगा। अगर पैथोलॉजी वाला आपके पहचान का है तो कम से कम आठ सौ रुपये लेगा। बाकी के तीनों टेस्ट भी काफ़ी महंगे आते हैं, जैसे कि आई जी एम आता है आठ सौ के बीच में और आई जी जी आता है हज़ार रुपये के आसपास और पी सी आर आता है बारह सौ के आसपास में।